नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 27 मई सुबह 6 बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान में 87 लाख से ज़्यादा हकदारों में से 16% को जनवरी और फरवरी से सामाजिक सुरक्षा पेंशन नहीं मिल पाई, जबकि मार्च में आधे ही पेंशनरों को भुगतान किया गया है। अप्रैल में तो किसी को पेंशन नहीं मिली। वहीं अप्रैल माह से लागू होने वाले मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा की पेंशन बढ़ोतरी की घोषणा का लाभ भी नहीं मिल पाया है। सामाजिक न्याय और अधिकारिता विभाग के आंकड़ों के मुताबिक इस साल जनवरी में पेंशनर की संख्या 87,32,491 थी और 925.79 करोड़ में से 149.03 करोड़ रुपए का भुगतान बकाया है। फरवरी में 87,83,184 पेंशनर थे और 908.67 करोड़ में से 151.91 करोड़ रुपए का भुगतान बकाया है। इसी तरह मार्च में 88,28,129 पेंशनर को 921.67 करोड़ रुपए का भुगतान होना था, लेकिन 472 करोड़ रुपए का भुगतान बकाया है। अप्रैल में 88,21,501 पेंशनर थे, जिन्हें 1036.37 करोड़ रुपए में से भुगतान नहीं हुआ है। राजस्थान में भीषण गर्मी से जनता भुगत रही है। कई जिलों में पारा 50 डिग्री के करीब पहुंच गया है। ऐसे में लोग बिजली, पानी और स्वास्थ्य को लेकर त्राहिमाम मचा रहे हैं, जिसे लेकर मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा पेयजल समस्याओं, हैंडपंप और ड्रिलिंग कार्यों में जलदाय इंजीनियरों की लापरवाही को लेकर एक्शन में है। सीएम के आदेशों के बाद जलदाय सचिव डॉक्टर समित शर्मा ने चाकसू में तैनात सहायक अभियंता दौलतराम वर्मा, जोधपुर के मंडौर में तैनात सहायक अभियंता धन्नाराम को निलंबित कर दिया। वहीं जलदाय विभाग की ड्रिलिंग सी डिवीजन इंचार्ज अतिरिक्त मुख्य अभियंता जगत तिवारी, चित्तौड़गढ़ अधीक्षण अभियंता सुनील गुप्ता, पोखरण अधिशासी अभियंता पराग स्वामी, अनूपगढ़ अधिशासी अभियंता देवपाल गिरी व जोधपुर शहर चतुर्थ अधिशासी अभियंता मनोज भुवन को कारण बताओ नोटिस जारी किया है। इसी क्रम में सवाई मानसिंह अस्पताल में हीट वेव से बचाव के लिए उचित प्रबंध नहीं पाए जाने पर अतिरिक्त अधीक्षक एवं चिकित्सा प्रभारी अधिकारी विद्युत एवं यांत्रिकी डॉक्टर गिरीश चौहान, सहायक अभियंता सिविल मोनिका सैनी, वेंजू माथुर, सहायक अभियंता इलेक्ट्रिकल सुनील कुमार मीना तथा अस्पताल अभियंता रवि प्रकाश चौधरी को कारण बताओ नोटिस जारी किया गया है। प्रदेश के युवा इन दिनों नौकरी के नाम पर बड़ी साजिश के शिकार हो रहे हैं। बाड़मेर और नागौर की एक गैंग 12वीं और ग्रेजुएट युवाओं को कंप्यूटर कर्मी और सेल्समैन की नौकरी दिलाने का झांसा देकर बड़ी रकम ऐंठ रही है। इसके लिए जयपुर और मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में बाकायदा ऑफिस खोले हुए हैं, जहां युवाओं को ब्रेन वॉश किया जाता है। युवाओं को पहले जॉब का कहकर बुलाया जाता है, उसके बाद ट्रेनिंग व पीजी हॉस्टल में रखने के नाम पर 3000 रुपये लिए जाते हैं। 3 दिन तक मोटिवेशन ट्रेनिंग दी जाती है। चौथे दिन 42,000 रुपये जमा कराने को कहा जाता है। बच्चे घर वालों से झूठ बोलकर इसकी डिमांड करते हैं कि उनको लैपटॉप मिलेगा, इसलिए रुपए चाहिए, जॉब लग चुकी है। इंदौर व जयपुर के जिस ऑफिस में ट्रेनिंग देने का काम किया जा रहा है, वहां कंपनी के बोर्ड तक नहीं है। इंदौर में किराना की दुकान तो जयपुर में दांतों के हॉस्पिटल के ऊपर चल रहे हैं। बाहरी लोगों पर नजर रखते हैं। सीएम भजनलाल शर्मा ने कांग्रेस और आम आदमी पार्टी को दो भ्रष्टाचारियों का मिलन बताया। सीएम ने कहा, आपने कांग्रेस के भ्रष्टाचार के खिलाफ आंदोलन किया, कांग्रेस के खिलाफ आंदोलन से उपजी पार्टी आज उसके साथ ही मिल गई है। अन्ना हजारे के साथ बैठकर जिस पार्टी के करप्शन के खिलाफ आंदोलन किया, आज साथ चुनाव लड़ रही हैं। आप और कांग्रेस दो भ्रष्टाचारियों का मिलन है। भजनलाल पंजाब के फरीदकोट लोकसभा सीट से बीजेपी उम्मीदवार हंसराज हंस के समर्थन में मुक्तसर साहिब में चुनावी सभा को संबोधित कर रहे थे। सीएम ने कहा कि जिस पार्टी का जन्म ही भ्रष्टाचार के आंदोलन से हुआ, वो आज उसी पार्टी से मिल जाए तो क्या नैतिक धरातल रह जाएगा। सीएम ने कहा, 4 जून को बीजेपी और एनडीए 400 पार करेगा। पंजाब के बारे में आप और कांग्रेस वाले क्या बात करेंगे जो खुद भ्रष्टाचार में डूबे हैं, ये क्या विकास करेंगे। हमें पंजाब को विकसित बनाना है। भीषण गर्मी में भी आंगनबाड़ी केंद्रों में नन्हे बच्चों को बुलाया जा रहा है। आंगनबाड़ी केंद्र अब प्री स्कूल यानी शाला पूर्व शिक्षण केंद्र के रूप में भी संचालित हैं। भीषण गर्मी में राजकीय एवं निजी विद्यालयों में ग्रीष्मावकाश 17 मई से प्रारंभ हो चुका है, लेकिन आंगनबाड़ी केंद्र में 6 वर्ष तक के नन्हे बच्चों को बुलाया जाता है। अमूमन आंगनबाड़ी में छोटे बच्चे 3 वर्ष की उम्र में आने लगते हैं। आंगनबाड़ी केंद्रों पर बच्चों को पूरक व गर्म पोषक आहार दिया जाता है। आंगनबाड़ी केंद्रों के माध्यम से गर्भवती महिलाओं, प्रसूताओं व किशोरी बालिकाओं को मिश्रित पोषक आहार उपलब्ध करवाया जाता है। प्रदेश में बड़ी संख्या में आंगनबाड़ी केंद्रों में ना तो बिजली कनेक्शन है और ना ही पंखे हैं। कई में तो शौचालय तक नहीं है। ग्रामीण क्षेत्रों में तो आंगनबाड़ी केंद्र गांव से 1 किलोमीटर दूर चलता है, जिससे बच्चों को भी 1 किलोमीटर दूर भीषण गर्मी में जाना पड़ता है। बांसवाड़ा जिले के परतापुर में बोरी गांव के पास एक कार पलटने से बोहरा परिवार की 2 महिलाओं की मौत हो गई, जबकि 8 जने घायल हैं। इनमें से 2 को रेफर किया गया और 5 को प्राथमिक उपचार के बाद सागवाड़ा निजी चिकित्सालय ले जाया गया। स्थानीय चौकी प्रभारी एएसआई जयपाल सिंह ने बताया कि बूंदी के गलियाकोट जियारत के लिए जा रहे बोहरा परिवार की कार टायर फटने से करीब 4:30 बजे बोरी गांव के पास गड्ढे में गिर गई। इससे कार में सवार सभी 10 लोग घायल हो गए, जिन्हें परतापुर सीएचसी लाया गया। यहाँ चिकित्सक ने रशीदा पत्नी हकीमुद्दीन को मृत घोषित कर दिया। इसके बाद शरीफा और ताहिर को सागवाड़ा के निजी अस्पताल पहुंचाया गया, जहां शरीफा की भी मौत हो गई। बाकी घायलों का इलाज चल रहा है। गड्डी पुलिस डिप्टी सुदर्शन पालीवाल और सीआई विक्रम सिंह ने भी दुर्घटना में घायल लोगों से जानकारी ली। जयपुर के करदनी एवं ब्रह्मापुरी क्षेत्र में सरकारी टैंकर से पानी बेचने की शिकायत प्राप्त होने पर जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग की ओर से 4 ड्राइवरों के विरुद्ध कड़ी कार्रवाई करते हुए चारों टैंकर ड्राइवरों के खिलाफ करदनी थाने में एफआईआर दर्ज करवाई गई है। विभाग के अतिरिक्त मुख्य अभियंता जयपुर द्वितीय अमिताभ शर्मा ने बताया कि विभाग को निःशुल्क टैंकर की एवज में पैसे की मांग करने की शिकायत प्राप्त हो रही थी, जिस पर अधीक्षण अभियंता उत्तर भवानी सिंह के नेतृत्व में गठित टीम द्वारा कार्रवाई की गई। उन्होंने बताया कि संबंधित टैंकर ड्राइवर लक्ष्मण, नारायण शर्मा, वीरेंद्र गुर्जर एवं हिम्मत सिंह के विरुद्ध करधनी थाने में एफआईआर दर्ज करवाई गई है। आमजन की ओर से टैंकर के ड्राइवरों के वीडियो भी बनाए गए हैं, जिसमें लोगों से यह सरकारी टैंकर के ड्राइवर निःशुल्क पानी के 700 से 1200 तक वसूल रहे हैं। वीडियो वायरल होने के बाद जन स्वास्थ्य अभियांत्रिकी विभाग हरकत में आया और इन सरकारी टैंकरों के ड्राइवर के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है। राज्य सरकार ने एक अधिसूचना जारी कर मानव अंग एवं प्रत्यारोपण अधिनियम 1994 के तहत समुचित प्राधिकारी की सहायता और सलाह के लिए सलाहकार समिति का गठन किया। चिकित्सा शिक्षा विभाग की ओर से जारी अधिसूचना के अनुसार चिकित्सा शिक्षा विभाग के सचिव इस समिति के चेयरपर्सन और चिकित्सा शिक्षा आयुक्त सदस्य सचिव होंगे। समिति में लॉ एंड लीगल अफेयर विभाग के संयुक्त सचिव, SMS medical college में सुपर स्पेशलिटी ब्लॉक के अधीक्षक डॉक्टर विनय मल्होत्रा, न्यूरो सर्जरी के सीनियर प्रोफेसर डॉक्टर मनीष अग्रवाल, सेवानिवृत्त आरएएस अधिकारी ओपी गुप्ता, कोटा की डॉक्टर नील प्रभा नाहर, मोहन फाउंडेशन चेन्नई के managing trustee doctor Sunil Shroff एवं कांवटिया अस्पताल जयपुर के principal specialist doctor Dinesh Sharma सदस्य होंगे। कमेटी का कार्यकाल 2 वर्ष का होगा। विभाग के प्रयासों से कमेटियों के गठन के बाद प्रदेश में अंगदान एवं प्रत्यारोपण का सिलसिला फिर शुरू हो गया है। आईआईटी और देश की प्रतिष्ठित इंजीनियरिंग संस्थानों में प्रवेश के लिए जेईई एडवांस परीक्षा रविवार को 2 पारियों में सुबह 9 से दोपहर 12 बजे तक और दोपहर 2:30 बजे से शाम 5:30 बजे तक हुई। पहली पारी का एग्जाम सुबह 9 बजे शुरू हुआ। 7 बजे से परीक्षा केंद्रों पर रिपोर्टिंग शुरू हो गई थी। दोनों परीक्षाओं के बीच 2 घंटे का ब्रेक मिला। कड़ी चेकिंग के बाद परीक्षार्थियों को सेंटर में प्रवेश दिया गया। प्रदेश में 10 शहरों में यह परीक्षा आयोजित की गई। कोटा में 2 सेंटर पर परीक्षा का आयोजन हुआ। वहीं कोटा के अलावा अजमेर, अलवर, भीलवाड़ा, बीकानेर, हनुमानगढ़, जयपुर, जोधपुर और सीकर, उदयपुर में एग्जाम आयोजित किया गया। स्टूडेंट्स को पेपर 1 के लिए कंप्यूटर व परीक्षा डेस्क 8:30 बजे अलॉट किया गया। परीक्षा के बाद 31 मई को रेस्पॉन्स जारी किया जाएगा। प्रोविजनल आंसर की 2 जून को जारी की जाएगी, जिसके बाद आपत्तियां भी 2 जून से 3 जून तक ली जाएंगी। फाइनल आंसर की 9 जून को जारी होगी। सफल विद्यार्थियों को श्रेणीवार ऑल इंडिया रैंक जारी होगी। कोटा नेशनल हाईवे 52 पार्क कोटा से झालावाड़ के बीच सड़क दुर्घटना में बाइक सवार चाचा भतीजे की दर्दनाक मौत हुई है। दोनों अपने गांव कुंदायला से मंडाना की तरफ जा रहे थे और पीछे से आ रहे ट्रक ने दोनों को टक्कर मार दी। मोडक थाना अधिकारी योगेश कुमार ने बताया कि यह लोग झालावाड़ की तरफ से कोटा की तरफ जा रहे थे और इसी रास्ते पर पीछे ट्रक आ रहा था। जैसे ही दरा घाटे में इन्होंने रेलवे ओवरब्रिज के नजदीक से क्रॉस किया, तकरीबन 300 मीटर भी आगे नहीं चले थे कि पीछे से आ रहे तेज गति के ट्रक ने इन्हें टक्कर मार दी।
दुर्घटना में कुंदायला निवासी 45 वर्षीय राजकुमार और उसका 15 वर्षीय भतीजा योगेश की मौत हो गई। घटना के बाद मौका स्थल से ट्रक चालक फरार हो गया, जबकि पुलिस ने ट्रक को जब्त कर लिया है। अलवर जिले में कोरोना महामारी से मृत्यु का क्लेम उठाने के लिए डॉक्टर की फर्जी मुहर और हस्ताक्षर कर प्रमाण पत्र बनाने का मामला सामने आया है। कोर्ट रचित दस्तावेज बनाने के मामले में शिवाजी पार्क प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के प्रभारी डॉक्टर रतन बैरवा ने एक व्यक्ति के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। पूरा फर्जीवाड़ा तब पकड़ा गया जब आरोपी ने कोरोना से मृत्यु होने का जिला प्रशासन को क्लेम पेश किया। जांच में मामला फर्जी पाए जाने पर मुख्य चिकित्सा एवं स्वास्थ्य अधिकारी डॉक्टर योगेंद्र शर्मा के निर्देश पर चिकित्सा अधिकारी की ओर से मामला दर्ज करवाया गया है। सीएमएचओ डॉक्टर योगेंद्र शर्मा ने बताया कि शिवाजी पार्क निवासी विजय कुमार ने शिवाजी पार्क के प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र के चिकित्सा प्रभारी डॉक्टर रतन बैरवा की फर्जी मुहर बनाकर प्रमाण पत्र बनाया। प्रमाण पत्र पर उसने चिकित्सा प्रभारी के फर्जी हस्ताक्षर कर डिस्पैच नंबर भी चढ़ा दिए। एएसआई रमेश कुमार मीणा ने बताया कि चिकित्सा अधिकारी की दर्ज करवाई शिकायत पर रिपोर्ट दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।